दोस्तों, इस वीडियो में हम सीखेंगे axis bank personal loan कैसे अप्लाई करते हैं और उस पैसे को बैंक में कैसे ट्रांसफ़र करते हैं। दोस्तों, अगर आपको पैसों का ज़रूरत है तो आप Axis bank personal loan apply कर सकते हैं। ये सैलरीड पर्सन और सेल्फ एम्प्लॉयड दोनों के लिए है। और सबसे अच्छा बात यह है कि Axis bank personal loan apply करने के लिए अगर आपके पास एक्सिस बैंक अकाउंट नहीं है तब भी Loan apply कर सकते हैं। पचास हज़ार से लेकर पच्चीस लाख तक का यहाँ पे Loan apply कर सकते हैं। तो अभी इसमें काफ़ी चेंजेस हुआ है, तो मैं आपको बिल्कुल लेटेस्ट प्रोसेस में सिखाता हूँ कि किस तरीके से इस पर Loan apply करना है, बिल्कुल स्टेप बाय स्टेप। तो यहाँ पे Loan apply करने के लिए सबसे पहले इस पेज पे आपको आना होगा। इसका डायरेक्ट लिंक मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और comment सेक्शन दोनों जगह दे दिया हूँ। यहाँ पे सबसे पहले इंटरेस्ट रेट आप देख सकते हैं 10.49% का लगाया जाएगा। यहाँ पे 25 लाख तक का आप Loan ले सकते हैं, जो कि 100% डिजिटल प्रोसेस होगा। मतलब आपको बैंक में नहीं जाना है, जो काम है आप अपने मोबाइल पे ही कर सकते हैं। ये Loan काफ़ी बेस्ट है। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि पिछले तीन महीना में 5000 करोड़ से ज़्यादा ये लोग Loan दे चुके हैं। तो इस वीडियो में मैं आपको सिखाऊंगा कि किस तरीके से Loan apply करना है। तो सबसे पहले हम देखेंगे कि क्या आप सैलरीड पर्सन हैं या फिर सेल्फ एम्प्लॉयड है। तो जैसे मान लीजिए कि अगर हम सैलरीड पर्सन होते हैं तो सैलरीड पर्सन पर क्लिक करेंगे, अगर आप सेल्फ एम्प्लॉयड हैं तो सेल्फ एम्प्लॉयड पर क्लिक करेंगे। प्रोसेस सबका सेम होने वाला है, थोड़ा सा डिफरेंस होगा। तो यहाँ पे चलिए मैं सैलरीड पर्सन के लिए अप्लाई कर रहा हूँ। तो जस्ट यहाँ Loan फॉर सैलरीड पर क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पे हमसे पूछा जाता है कि सैलरी आपका कितना है, पच्चीस हज़ार है या फिर पच्चीस हज़ार से ज़्यादा है। चलिए मैं इस पर क्लिक करूंगा क्योंकि पच्चीस से इनका ज़्यादा है जिनका मैं Loan apply करने वाला हूँ। अब उस पर क्लिक करते हैं तो कुछ इस तरीके का इंटरफेस आएगा। यहाँ पे आप अपना मोबाइल नंबर डालेंगे, यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ डालेंगे, उसके बाद सेंड ओटीपी। उसके बाद आपके नंबर पर छः अंक का ओटीपी आता है, ओटीपी को यहाँ पे डालेंगे, उसके बाद लॉगिन। अब उस पर क्लिक करते हैं तो कुछ इस तरीके का इंटरफेस आएगा। यहाँ पर बताया जाता है कि किस तरीके से Loan आपको मिलेगा। यहाँ पे एक बात ध्यान रखिएगा कि आपके पास बैंक स्टेटमेंट होना चाहिए अगर आप सैलरीड पर्सन है तो। सिक्स मंथ का आपको बैंक स्टेटमेंट देना होगा और लास्ट मंथ का सैलरी स्लिप देना होगा, तभी जाकर के ये Loan मिलेगा। तो बैंकों से Loan लेते हैं तो काफ़ी सेफ एंड सिक्योर होते हैं। तो यहाँ पे आपको पूरा प्रूफ भी देना होता है, ठीक है। तो जस्ट यहाँ टर्म एंड कंडीशन है, इस दोनों को एक्सेप्ट करेंगे, उसके बाद कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे। अब कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देखिए हमें बोला जाएगा वीडियो केवाईसी के लिए। तो यहाँ पे चाहे तो अपने डॉक्यूमेंट को सबमिट कर सकते हैं और चाहे तो वीडियो केवाईसी ई केवाईसी कर सकते हैं। तो डॉक्यूमेंट सबमिट आप नहीं कीजिएगा, ऊपर वाले में ही टिक मार्क रहने देंगे। उसके बाद टर्म एंड कंडीशन को एक्सेप्ट करेंगे, उसके बाद सबमिट। अब सबमिट करते हैं तो आधार कार्ड को वेरीफाई करना होगा। तो यहाँ पे आप अपना आधार कार्ड नंबर डालेंगे, उसके बाद सबमिट। अब सबमिट करते हैं तो आपके आधार कार्ड के साथ जो भी मोबाइल नंबर लिंक है उस पर एक ओटीपी आएगा, ओटीपी को यहाँ पे डालेंगे, उसके बाद सबमिट।
अब सबमिट करते हैं तो यहाँ पर देखिए हमारे आधार कार्ड से ये सभी डिटेल ले लेंगे, जैसे हमारा नाम, डेट ऑफ बर्थ, जेंडर, तो ये सभी चीज़ें यहाँ पे आ जाएगा। उसके बाद यहाँ पे हमसे कुछ डिटेल पूछा जाएगा। तो सबसे पहले ऑक्यूपेशन में आपको बताना होगा कि आप क्या करते हैं, तो फिर से पूछते हैं। तो जैसे मैं Loan apply कर रहा हूँ वो सैलरीड पर्सन है, जॉब करते हैं, तो सैलरीड पर क्लिक करूँगा। उसके बाद यहाँ पे हमसे बैंक पूछेगा किस बैंक में सैलरी आता है। तो जैसे मैं आपको शुरू में ही बताया कि ज़रूरी नहीं है कि आपका अकाउंट एक्सिस बैंक में हो, तो यहाँ पे कोई भी बैंक आप सिलेक्ट करेंगे जिसमें आप पेमेंट लेते हैं। उसके बाद यहाँ पे हमसे पूछा जाएगा कि लास्ट मंथ आपका कितना सैलरी आया, तो जैसे ट्वेंटी फाइव थाउजेंड से ऊपर ही भरना है तो जितना भी सैलरी है यहाँ पे ऐड करेंगे। यहाँ पे हमसे टोटल वर्क एक्सपीरियंस पूछा जाएगा, कितना समय से आप जॉब कर रहे हैं। उसके बाद यहाँ पे हमसे कंपनी का नेम पूछा जाएगा, किस कंपनी में जॉब करते हैं। उसके बाद एजुकेशन क्वालिफिकेशन में हमें बताना होता है कि आप कितना पढ़े लिखे हैं, तो आप अपने अकॉर्डिंग यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हैं जितना भी पढ़े हैं। उसके बाद टर्म एंड कंडीशन को एक्सेप्ट करेंगे, तो यहाँ पे ये सभी डिटेल ऐड करेंगे। उसके बाद कंफर्म, आप कंफर्म करते हैं तो यहाँ पर देखिए कॉन्ग्रेचुलेसन का मैसेज आ जाएगा और आपको जितना भी Loan मिलने वाला होगा वो यहाँ पे शो करेगा। तो यहाँ पर देखिए ज़्यादा से ज़्यादा 25 लाख तक का Loan ले सकते हैं। तो यहाँ पे चौदह लाख बीस हज़ार का Loan यहाँ पे अप्रूव हुआ है। तो यहाँ पे 5 लाख 7 लाख इजीली Loan मिल जाता है, क्योंकि हम बैंक से Loan ले रहे हैं और हमारा डॉक्यूमेंट भी मतलब प्रॉपर है। तो ये डॉक्यूमेंट पे ही डिपेंड करता है, अगर आपका डॉक्यूमेंट सही है तो आपको इजीली Loan मिल जाएगा। तो यहाँ पर देखिए अगर मैं पूरा Loan apply करूँ तो बत्तीस हज़ार एक सौ अट्ठाईस रुपया ई एम आई बनेगा और इंटरेस्ट रेट यहाँ पे देख सकते हैं twelve point seventy five percent. तो इंटरेस्ट रेट जैसे मैं शुरू में बताया कि टेन परसेंट इलेवन परसेंट का अराउंड है, तो यहाँ पे सिबिल स्कोर पे भी डिपेंड करता है कि आपका सिबिल स्कोर क्या है। तो सिबिल स्कोर अगर पुअर होता है तो यहाँ पे आपका इंटरेस्ट थोड़ा सा हाई लगेगा। तो यहाँ पे अब आपको देखना होगा कि आप कितना Loan लेना चाहते हैं। तो यहाँ पे आप अपना Loan सेलेक्ट करेंगे, यहाँ पे टेन ओवर सेलेक्ट करेंगे और नीचे आप अपना प्रोसेसिंग फीस, स्टम्प ड्यूटी सभी चीज़ें देख सकते हैं। उसके बाद कंफर्म करेंगे। अब कंफर्म करते हैं तो यहाँ पे हमें कंपनी का डिटेल देना होगा। तो जैसे मैं आपको बताया कि मैं जिनका Loan apply कर रहा हूँ वो कंपनी में जॉब करते हैं, तो जिस भी कंपनी में जॉब करते हैं उस कंपनी का नेम, यहाँ पे जीमेल आईडी, उस कंपनी का building name, road name, landmark, pin code, city, state वगैरह डाल करके कंफर्म करेंगे। अब उस पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर देखिए जो भी हम जीमेल दिए हैं कंपनी का जीमेल आईडी, उस पर एक ओटीपी जाएगा। तो इसको डाल करके आपको कंफर्म करना होगा, तभी जाकर के Loan मिलेगा। मतलब ये कंपनी से वेरीफाई करते हैं कि ये बंदा इस कंपनी में जॉब करता है या नहीं। तो जो भी ओटीपी आया है उस ओटीपी को यहाँ पे डालेंगे, उसके बाद वेरीफाई। अब जीमेल आईडी को वेरीफाई करते हैं तो यहाँ पर देखिए हमारे Loan का सभी डिटेल आ जाएगा। जैसे मैं टू लाख का Loan सेलेक्ट किया हूँ साठ मंथ के लिए, यानी पाँच साल के लिए।
तो यहाँ पे आप अपना सभी डिटेल देख सकते हैं। अगर ये Loan लेना चाहते हैं तो कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पे हमसे बोला जाता है कि क्या आप लाइफ इंश्योरेंस लेना चाहते हैं, तो ये ज़रूरी नहीं है। अगर आप लेना चाहते हैं तो इसमें टिक मार्क लगाएंगे, अगर नहीं लेना चाहते तो इसको ऐसे ही खाली छोड़ देना है। उसके बाद कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे। अब कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे तो आपके आधार कार्ड के साथ जो भी नंबर लिंक है उस पर एक ओटीपी आएगा, उस ओटीपी को यहाँ पे डालेंगे। उसके बाद अवेल नाउ, अब उस पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर देखिए फाइनली कॉन्ग्रेचुलेसन का मैसेज आ गया और यहाँ पे जितना भी Loan हमारे बैंक में ट्रांसफर होगा वो यहाँ पे शो करेगा। जो भी प्रोसेसिंग फीस है, स्टाम्प ड्यूटी है, वो पैसा पहले ही कट हो जाता है। तो यहाँ पे देखिए बताया जाता है कि has been disbursed in your saving account ending, यहाँ पे बता रहा है कि कुछ ही देर में ये पैसा आपके बैंक में ट्रांसफर कर दिया जाएगा और एप्लीकेशन आईडी भी दे दिया गया है। इससे हम Loan को ट्रैक करते हैं कि हमारा Loan कितने देर में हमारे अकाउंट में मतलब क्रेडिट होगा। कई बार उसमें कोई इशू आ जाता है, टेक्निकल एरर आ जाता है, तो इसी आईडी को डाल करके उसको सॉल्व किया जाता है। तो यहाँ पे हमारा आईडी आ गया, यहाँ पे Loan अमाउंट। तो यहाँ पर देखिए बताया जाता है कि कुछ ही देर में ये पैसा आपके बैंक में ट्रांसफर कर दिया जाएगा। अब दोस्तों जब ये पैसा बैंक में आ जाएगा तब आप बैंक में भी जाकर के ई मैंडेट चाहें तो कर सकते हैं, वरना ये फोर्स नहीं करते हैं कि आपको ई मैंडेट करना पड़ेगा। आप चाहें तो खुद से ही पे कीजिए या फिर अगर आप ई मैंडेट करना चाहते हैं तो बैंक जाकर के ई मैंडेट कर सकते हैं। तो दोस्तों ये तरीका है, इस तरीके से इस पर Loan apply किया जाता है। अब यहाँ पे Loan apply हो चुका है, कुछ देर वेट करेंगे तो ये पैसा हमारे बैंक में सक्सेसफुल क्रेडिट कर दिया जाएगा।